ही गाईज वेलकम टो आवर चैनल जी रोट इंफिनिटी दोस्तों अगर आप भी ए प्रॉब्लम फेस करें हो कि लिखा रहा है वन वे ओडियू जब यहां पर रिकोड करने की कोशिश करें तो ऐसा कुछ लिखा रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्ब करें आज की वीड जो सराउंटिंग में शोर वाली चैसे मलब जो भी साउंड है वो अगर आप पर्मिशन दो के अपने माइक्रोफोन में तब यह प्रॉब्लम नहीं आएगी तो कैसे पर्मिशन दे आज की वीडियो में मैं पताऊंगा तो वीडियो को लाइक जुरूर करें और जो स्टैप आपको फोलो करें आपकी सारी प्रॉब्लम बेलकुल सॉल तो जाएगी तो स्टाट करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले क्या करना है आपको अपनी डिवाइस की स्क्रीन पर आ जाना है उसको उपन कर लेना है उपन करने के बाद जिस एक में प्रॉब्लम आ रही है उसको ईहां पर simply search कर लेते हैं, तो app को search कर लिया, मैंने, app को search करने के बाद, यहां पर update को option दि कर रहा है, तो इक बार update जरूर कर लिजेगा, अगर by chance update को option नहीं दिख रहा है, तो एक बार अनी install करके, फिर से install कीजेगा आप ने आप को, तो आपकी problem बिल्कुल solve हो जाएगी, इसके बाद एक और setting पर वह भी करने पड़ेगी, device की setting पर आजाना है, setting पर आने के बाद निचे scroll down करना है, और यहाँ पर एक option हमें show होगा हमारे setting में apps का, तो apps वाले option पर click कर देते हैं, इस पर click करने के बाद यहाँ पर एक option आएगा manage apps का, इस पर click कर देना है, manage apps में click करने के बाद, यहाँ पर हमें सारे apps शोओंगे, यहाँ पर हमें उससे app को search करना है, जिस app में problem आ लिए हैं, तो यहाँ से मैं अपने app को search कर रहा हूँ, आपको भी वहाँ पर search कर लेना है, उसको open कर लेना है, open करने के बाद सबसे पहले storage प सकता है, इसके बाद app permission पर आना है, और सारी permission one by one enable कर देनी है, ध्यान रखना है कि कोई भी permission यहाँ से deny नहीं करनी है, तो one by one सारी permission यहाँ से enable कर देता हूँ, other permission पर जाता हूँ, यहाँ पी सारी permission enable कर देता हूँ, आपको भी same step follow करना है, जो मैं कर रहा हूँ, जिससे आपक कि यह problem solve हो जाए वादर permission में भी सारी permission मैंने लगबग enable कर दी है इसके बाद निचे scroll down करना और यहां पर एक option देखेगा रिस्टिक data usage का तो यहां पर wifi और mobile data show हो रहा है तो इन दोनों को हमें यहां से enable कर देना है wifi और mobile data को enable करने के बाद निचे scroll down करना और यहां पर ट्ले डिफोल्ड को उप्शन देखेगा इस पर क्लिक कर देना इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर फोर्स डॉप कर दीजेगा अपने आपको एक पर रिस्टार्ट करें रिस्टार्ट करने के बाद ट्राइ किजेगा आपकी सारी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी तो फोट्यो का लाइक जुरूर करें